हेलो बच्चों, आप सब कैसे हो? आपका स्वागत है वेल Charak Medical Classes में। ठीक है, तो आज हम बात करने वाले हैं pharmacognosy के अंदर हमारी एक कैटेगरी चली हुई है एंटी रूमेटिक ड्रग। ठीक है, तो एंटी रूमेटिक क्या होती है, आपने नाम सुना होगा बच्चों, जो गठिया, गठिया का रोग सुना होगा आपने। ठीक है, जो गठिया बीमारी होती है, ठीक है, तो उसकी वजह से हमारी क्या हो जाती है, जो मसल्स होती है, ठीक है, जो हमारी मसल्स होती है और आपकी जो जॉइंट्स वगैरह होते हैं वो क्या हो जाते हैं, प्रॉब्लम में आ जाते हैं। ठीक है, आपकी जो मांसपेशियाँ होती है उनमें पेन होना स्टार्ट हो जाता है और आपका जो जॉइंट्स होते हैं उनका स्ट्रक्चर बिगड़ जाता है। ठीक है, तो उसको ठीक करने के लिए हम क्या करते हैं, एंटी रूमेटिक ड्रग यूज करते हैं। ठीक है, चलो अब देख लेते हैं हम रूमेटिज्म। रूमेटिज्म क्या होता है, तो इसमें सबसे पहले हमारा क्या है, फर्स्ट पॉइंट आपका कैरेक्टराइज बाय सोरनेस, स्टिफनेस और muscles and pain in joints and associated structure. इसका मतलब क्या हुआ कि जो आपका रूमेटिज्म क्या होता है, मतलब इस सोरनेस मतलब जो आपकी जो बॉडी जो क्या हो जाती है, दुख दर्द झेलती है, दुख दर्द हो रहा है, स्टिफनेस हो रही है आपकी जो मतलब अकड़, अकड़ना बोल सकते हो या फिर कठोरता भी बोल सकते हो। ठीक है, कि आपकी जो मसल्स होती है वो क्या हो, अकड़ गई है या कठोर हो गई है। ठीक है, और जो आपके जो जॉइंट्स होते हैं उनके अंदर क्या हो रहा है, पेन हो रहा है। ठीक है, और आपकी पूरी बॉडी का स्ट्रक्चर का जो मूवमेंट है वो क्या हो रहा है, प्रॉब्लम में आ रहा है। तो उसके लिए हम क्या बोलते हैं, उसको रूमेटिज्म बोलते हैं। ठीक है, अगर आपको ये सब प्रॉब्लम हो रही है तो आप उसको क्या बोलोगे, रूमेटिज्म बोलेंगे। ठीक है, क्योंकि उसमें क्या हो रहा है, आपकी आपको कष्ट हो रहा है। ठीक है, आपकी जो मसल्स हो रही है वो टाइट हो रही है, कठोर हो रही है, आपके जॉइंट्स पेन कर रहे हैं, आपका जो पूरी बॉडी का स्ट्रक्चर है ऑल ओवर वो प्रॉब्लम में चल रहा है। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा the drug used to relieve और used in treatment of rheumatism are known as anti rheumatic drug. ठीक है, तो इसके लिए हम क्या करते हैं, जो ड्रग यूज करी गई है इसमें वो क्या करती है, उसको आराम करने का काम करती है, उसके ट्रीटमेंट में दी जाती है और उसको ही हम क्या बोलते हैं, एंटी रूमेटिक ड्रग बोलते हैं। चलो अब नेक्स्ट बात करते हैं इसमें अब कौन कौन सी ड्रग दी जाएगी। ठीक है, वो देख लेते हैं। तो इसमें बच्चों हम जो ड्रग यूज करते हैं वो कौन सी, हमारी इंडियन बडेलियम। ठीक है, ये क्या होती है, आपका जो गठिया का रोग होता है उसमें दी जाती है। ठीक है, इंडियन बडेलियम। तो इसका जो सिनोनिम होता है, सिनोनिम क्या होता है हमारा, गूगल होता है और गम गूगल भी होता है। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा इसकी फैमिली, कि ये जो प्लांट होता है कौन सी फैमिली से बिलोंग करता है। ठीक है, तो फैमिली क्या है इसकी बच्चों, बुरेसी। ठीक है, ये आपको याद रख लेनी है, फैमिली क्या है इसकी, बुरेसी। अब इसके बायोलॉजिकल सोर्स क्या है, बायोलॉजिकल सोर्स देख लेते हैं कि ये जो प्लांट होता है ये बायोलॉजिकल सोर्स क्या क्या होते हैं इसके। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा Guggul is the oleogum resin, ठीक है। मतलब ये क्या होता है, ये एक ऐसा प्लांट होता है जो इसकी बार्क होती है, मतलब जो इसकी बार्क होती है छाल, ठीक है, तो उसको हम क्या करते हैं, हल्का सा कट लगाते हैं। मान लो ये छाल है, आपने पपीते का पेड़ देखा होगा या नीम का पेड़ भी देखा होगा, ठीक है, उसमें से जो गोंद निकलता है, गोंद निकलता है ना, उसमें से हल्का सा कट लगाते हैं। जैसे पपीते का पेड़ होता है, हल्का सा आपने यहाँ पे कट लगाया तो उसमें से क्या निकलना स्टार्ट हो गया, वाइट फ्लूइड निकलना स्टार्ट हो गया, मतलब दूध टाइप का। तो ये भी इसी प्रकार का प्लांट होता है हमारा। इसमें क्या होता है, ओलियोगम रेजिन्स होता है। रेजिन्स मतलब राल टाइप का जो गम निकलेगा, ठीक है, ऑयली टाइप का। ऑब्टेन हम इस कहाँ से प्राप्त करते हैं इसको, इंसीजन। इंसीजन मतलब चीरा लगा के, इंसीजन मतलब उसको चीरा लगा के जो उसकी बार्क मतलब छाल होती है इस प्लांट की, ठीक है बच्चों। तो गूगल क्या होता है हमारा, ओलियोगम रेजिन्स होती है इसके अंदर। और ऑब्टेन कहाँ से करते हैं हम इसको, जो प्लांट की जो छाल होती है उसमें चीरा लगा के हम इसको क्या कर लेते हैं, प्राप्त कर लेते हैं, ठीक है। अब इसका जो बायोलॉजिकल सोर्स है, बायोलॉजिकल सोर्स क्या है हमारा, कोमिफोरा वेटी। बायोलॉजिकल सोर्स क्या हुआ हमारा इसका, कोमिफोरा वेटी। ये आपको बच्चों याद रख लेना है, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है जो एग्जाम में पूछा जाता है। <clears throat> अब नेक्स्ट बात करेंगे हम ज्योग्राफिकल सोर्स के बारे में कि ये जो प्लांट होता है वो किन किन क्षेत्रों में, किन किन देश में पाया जाता है। तो फर्स्ट है हमारा इंडिया। इंडिया के अंदर ये प्लांट पाया जाता है, पाकिस्तान के अंदर भी पाया जाता है और बलूचिस्तान के अंदर भी पाया जाता है और अरेबिया देश के अंदर भी ये प्लांट आपको मिल जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है हमारी मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टरिस्टिक। अब मॉर्फोलॉजिकल का मतलब मैंने ऊपर भी बताया है कि हम उसको कैसे पहचान करेंगे कि वो प्लांट किस कलर से, किस शेप साइज का है, क्या उसका ऑर्डर है, ठीक है। तो इसका जो कलर होता है बच्चों वो क्या होता है हमारा, ब्राउन टू पेल येलो, मतलब हल्का सा भूरा या पीले कलर का होता है जो इसका कलर होता है। नेक्स्ट है हमारा ऑर्डर। इसकी जो गंध होती है वो क्या होती है, एरोमेटिक होती है। टेस्ट क्या होता है इसका, टेस्ट होता है इसका कैरेक्टरिस्टिक बिटर। मतलब कैरेक्टरिस्टिक मैंने बताया था आपको कि जहाँ भी ये वर्ड आ जाएगा इसका मतलब ये प्लांट की बहुत सारी प्रजातियाँ पाई जाती है, ठीक है। तो वो उसके कैरेक्टर पे ही डिपेंड करेगा। जैसे आपका एलोवेरा का प्लांट है उसकी लगभग हज़ारों प्रजातियाँ पाई जाती है देश में, ऐसे ही इसका भी है, इसकी भी बहुत सारी प्रजातियाँ मिल जाएगी आपको। तो उसके कैरेक्टर पे ही डिपेंड करेगा उसका टेस्ट कैसा होगा। नेक्स्ट है हमारा साइज। साइज क्या होगा लगभग इसका 0.5 से लेके one point zero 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 two two point five centimetre diameter होता है इसका। अब बात करें हम शेप की, तो शेप कैसा होता है इसका, राउंडेड टाइप का होता है, जैसे आपके टीयर्स मतलब आंसू होते हैं ना, या मान लो आंसू या इस प्रकार का होता है तो हल्का सा वो राउंड भी होगा, इस प्रकार का ये शेप होगा।
चलो अब नेक्स्ट बात करते हैं इसकी केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट्स की, इस प्लांट के अंदर कौन-कौन से केमिकल या कौन-कौन सा एक्टिव पार्ट्स पाया जाता है। तो बच्चों इसमें देखो अप्रोक्स लगभग साठ परसेंट क्या होता है हमारा गम होता है और तीस परसेंट आपकी रेजिन मतलब राल होती है। जीरो पॉइंट फाइव से लेके वन पॉइंट फाइव परसेंट क्या होती है हमारी वोलेटाइल ऑयल जो मतलब उड़ जाता है, और लगभग पाँच परसेंट क्या होता है इसके अंदर मॉइस्चर भी होता है। अब नेक्स्ट क्या है हमारा इट कंटेन, इसके अंदर ये केमिकल भी पाए जाते हैं। कौन कौन से? फर्स्ट है हमारा मायरिसिन, ठीक है बच्चों, सेकंड है हमारा कायरोफाइलिन और थर्ड है हमारा गुगोलोस्टेरोल। फर्स्ट होता है, सेकंड होता है और थर्ड होता है, ठीक है बच्चों। चलो अब नेक्स्ट देखो इसका यूज कहाँ कहाँ करेंगे हम, ठीक है। तो फर्स्ट है हमारा एंटी इन्फ्लामेटरी। एंटी इन्फ्लामेटरी के लिए भी हम इस ड्रग को यूज करेंगे, ठीक है। मतलब जो सूजन, सूजन भी आ जाती है तो उसके लिए भी यूज करते हैं। नेक्स्ट है हमारा एंटी रूमेटिक। एंटी रूमेटिक मतलब गठिया के लिए भी यूज करते हैं। नेक्स्ट है हमारा हाइपोलिपिडेमिक। हाइपोलिपिडेमिक के लिए भी यूज करते हैं, क्यों? क्योंकि जो ब्लड के अंदर क्या हो जाती है, लिपिड की मात्रा कम हो जाती है बच्चों, तो उसके लिए भी हम ये वाली ड्रग यूज करेंगे। चलो अब नेक्स्ट कैटेगरी के बारे में बात करने वाले हैं आज हम। नेक्स्ट कैटेगरी कौन सी है हमारी? एंटी लेप्रोटिक, ठीक है बच्चों। तो लेप्रोसी आपने सुना ही होगा, एंटी लेप्रोटिक क्या होती है इसके बारे में देख लेते हैं। तो लेप्रोसी क्या होती है, ये एक ऐसी बीमारी होती है बच्चों जो मोस्टली क्या होती है, हमारे जो वे होते हैं लार ग्रंथि जो होती है हमारी बच्चों, तो उसके इन्फेक्शन से रोग क्या होता है, फैलता है, जो आपकी लार ग्रंथि होती है, ठीक है। तो लार ग्रंथि की वजह से भी ये रोग फैलता है, एंटी लेप्रोटिक ड्रग कहलाती है। तो एंटी लेप्रोटिक के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। तो लेप्रोसी क्या होती है, एक प्रकार का गलसुआ, आपने नाम सुना होगा गलसुआ। ये क्या होती है, गलसुआ बीमारी बोलते हैं इसको। तो ये क्या होती है हमारी, leprosy is an infection disease caused by micro organism known as mycobacterium leprae, ठीक है। तो लेप्रोसी क्या होती है हमारी, एक ऐसा इन्फेक्शन माना गया है या एक ऐसी डिजीज़ मानी गई है, किसके कारण होती है ये, हमारी माइक्रो ऑर्गेनिज्म के कारण होती है, और उसको हम क्या बोलते हैं, माइकोबैक्टीरियम लेप्रे भी बोलते हैं। आपने देखा होगा जैसे जो हाथ होता है, हाथ का पंजा होता है, उसके बीच में हल्का सा वाइट नज़र आता होगा आपको, ठीक है, और गंदी सी स्मेल भी आती होगी उसमें से। आपका जो कान के साइड वाला पोर्शन है पीछे वाला, तो उसके पीछे भी आपने देखा होगा, मतलब एक प्रकार की गलन सी होना, ठीक है, इसलिए इसको क्या बोला गया है, गलसुआ नाम से जाना गया है, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट है हमारा, ये क्या करता है बच्चों, Affecting the skin and nerve resulting in disfigurement and deformity of the affected part. तो ये क्या करता है, आपकी जो स्किन जो त्वचा होती है उसको ऊपर तो प्रभाव डालता ही है, बाकी जो आपकी नर्व्स होती है उसके ऊपर भी डालता है। और ये क्या करता है, डिसफिगरमेंट, आपकी जो आकृति है उस एरिया की जहाँ पे ये होगा, जहाँ पे बीमारी होगी, मोस्टली किसकी वजह से हो रही है ये, आपकी आपकी जो वो होती है लार ग्रंथियाँ होती है, ठीक है, उसकी वजह से हो रही है। तो आपका जो फिगर है वो भी गड़बड़ा जाएगा और आपकी जो डिफॉर्मिटी है, आपकी आकृति भी चेंज हो जाएगी। और मोस्टली जो आपके पार्ट्स होंगे बॉडी के वो उनके ऊपर सबके ऊपर प्रभाव पड़ना स्टार्ट हो जाएगा धीरे धीरे, ठीक है। तो उसको हम क्या बोलेंगे, लेप्रोसी बोलते हैं बच्चों। चलो अब नेक्स्ट है हमारा, इसमें हम मेडिसिन, अच्छा इसको ठीक कैसे किया जा सकता है, ठीक हम इसको ऐसे कर सकते हैं, इसके टीके भी लगाए जाते हैं बच्चों, टीका लगा सकते हो आप टाइम टाइम पे, तो उससे भी आपको आराम मिल जाएगा। अब इसमें मेडिसिन हम कौन कौन सी यूज करते हैं, मेडिसिन है हमारी डेप्सोन, आपने नाम भी सुना होगा डेप्सोन, अब इसमें यूज कर सकते हैं। डेप्सोन को हम क्या बोलते हैं, D D S, D D S मतलब डाई अमाइनो डाइफिनाइल सल्फोन, ठीक है। अब इसमें और भी ड्रग आती है हमारी, जैसे आप क्या कर सकते हो, रिफाम्पिसिन भी यूज कर सकते हो और आपका क्लोफाजिमाइन भी, ये ड्रग भी यूज कर सकते हो। नेक्स्ट है हमारा ब्रह्मी और चोल मोगरा ऑयल, ठीक है बच्चों। अब आज हम बात करने वाले हैं चोल मोगरा ऑयल के बारे में, ठीक है, जो इस बीमारी में बहुत ज़्यादा यूज होता है। चोल मोगरा ऑयल के बारे में देख लेते हैं कि ये क्या होता है और क्या करता है ये हमारा बॉडी के अंदर काम। तो इसका सिनोनिम क्या है हमारा, गाइनोकार्डिया ऑयल, गाइनोकार्डिया ऑयल इसका सिनोनिम है। फैमिली क्या होती है इसकी, फ्लैको यूरेटेसी, ठीक है बच्चों। तो इसकी फैमिली क्या है, फ्लैको यूरेटेसी। बायोलॉजिकल सोर्स क्या है इसका हमारा, इट इज़ फिक्स ऑयल. ये क्या होता है, फिक्स ऑयल होता है, मतलब ये उड़ने वाला नहीं होता है, जैसे आपका सरसों का तेल होता है ना, ये उस टाइप का ही होता है। ये क्या होता है, it is fix oil obtain from ripe seeds of plant, मतलब जो आपके जो प्लांट होता है उसके जो बीज होते हैं जब वो पक जाते हैं, राइप मतलब जब वो पक जाते हैं तो उससे हम कलेक्ट कर लेते हैं। इसका बायोलॉजिकल सोर्स क्या होगा, हाइडेनोकार्पस एंथेलीमिंटिका, ठीक है बच्चों, याद रहेगा आपको क्या है, हाइडेनोकार्पस एंथेलमिंटिका, ये आपको याद कर लेना है। चलो अब नेक्स्ट बात करते हैं हम इसकी ज्योग्राफिकल सोर्स के बारे में कि ये जो प्लांट होता है वो किन किन देशों में, किन किन क्षेत्रों में पाया जाता है। तो ये आपका म्यांमार में भी पाया जाता है, थाईलैंड में भी पाया जाता है और आपकी इंडिया के अंदर भी पाया जाता है और आपका बांग्लादेश के अंदर भी पाया जाता है, एसेट्रा। और भी बहुत सारे क्षेत्र है और भी बहुत सारे देश है जो आपको ये मिल जाएगा। अब नेक्स्ट बात करने वाले हैं हम किसकी, इसकी मॉर्फोलॉजी कैरेक्टरिस्टिक के बारे में कि मॉर्फोलॉजी क्या होती है इसकी। तो मॉर्फोलॉजी, इसका कलर क्या होता है बच्चों, कलर होता है इसका हमारा येलो टू ब्राउनिश येलो।
कलर्ड लिक्विड, ठीक है, समझ में आया। तो ये क्या होता है हमारा येलो मतलब पीला होता है और ब्राउनिश येलो होता है, और जो इसका कलर मतलब होगा वो लिक्विड टाइप में होगा, ठीक है, लिक्विड टाइप में होगा। नेक्स्ट है इसकी हम ऑर्डर, ऑर्डर मतलब इसकी जो गंध होगी वो इसके कैरेक्टर पे ही डिपेंड करेगी, ये क्या होगी ऑर्डर उसका कैरेक्टरिस्टिक होगा। नेक्स्ट है हमारा टेस्ट, टेस्ट क्या होगा उसका हमारा एक्राइड। नेक्स्ट है हमारा सोलुबिलिटी। अब उसकी सोलुबिलिटी देखें हम तो सोलुबिलिटी क्या होती है, slightly, it is slightly soluble in alcohol, soluble in chloroform, benzene और ईथर एसेट्रा, और भी हो सकता है। तो इसकी जो सोलुबिलिटी मतलब जो इसका घुलना देखेंगे हम तो ये क्या होता है, स्लाइटली मतलब हल्का सा सोलुबल होगा किसके साथ, आपका अल्कोहल के साथ, और कंप्लीट सोलुबल होगा किसके साथ, आपका क्लोरोफॉर्म के साथ, बेंजीन के साथ और ईथर के साथ, ठीक है बच्चों। चलो अब नेक्स्ट देख लेते हैं हम इसके केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट्स कि इसके अंदर जो आप चोल मोगरा ऑयल यूज कर रहे हो उसके अंदर केमिकल कौन कौन से पाए जाते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट है हमारा अनसेचुरेटेड फैटी एसिड, इसके अंदर क्या पाया जाता है, अनसेचुरेटेड फैटी एसिड भी पाया जाता है। और दूसरा फर्स्ट क्या है हमारा चोल मोगरिक एसिड भी पाया जाता है, लगभग कितना, सत्ताईस परसेंट, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा हाइडेनोकार्पिक एसिड, हाइडेनोकार्पिक एसिड कितना होता है, लगभग अड़तीस परसेंट होता है। और नेक्स्ट है हमारा पाल्मिटिक एसिड, ये सबसे ज़्यादा पाया जाता है बच्चों। अब देखो ये इस प्रकार का इसका प्लांट होता है, जैसे आपकी जो सरसों होती है उस टाइप का ही होता है, ठीक है। ये इसकी क्या है, ट्विग, मतलब ये इसकी टहनी है, मैंने बना रखी है, ठीक है। अब इसके यूज़ कहाँ कहाँ करते हैं हम बच्चों, तो यूज़ कहाँ कहाँ करेंगे हम चोल मोगरा ऑयल के लिए, स्पेशली तो हम इसको लेप्रोसी में यूज करेंगे, ठीक है। तो फर्स्ट है हमारा बैक्टीरिसाइडल इफेक्ट, ठीक है। तो ये क्या करता है, बैक्टीरिया को भी किल करने का काम करता है। नेक्स्ट है हमारा ट्रीटमेंट ऑफ टीबी, तो जो आपकी जो टीबी होती है मतलब खांसी होती है, स्वेलिंग मतलब सूजन होती है, उसमें भी काम आता है, टीबी में भी देते हैं। लेप्रोसी तो आपका हो ही गया, लेप्रोसी में भी देते हैं, और आपका सिरोसिस की बीमारी में भी देते हैं, ठीक है बच्चों। अब नेक्स्ट है हम इसका स्टोरेज देख लेते हैं। स्टोरेज मतलब उसको स्टोर कैसे करके रखते हैं, जो ये तेल होता है, तो इसको हम स्टोर कैसे करते हैं, it is stored in close container. तो इसको हम क्या कर देंगे, एक ऐसा कंटेनर होगा उसको अच्छे से क्लोज कर देंगे। Away from light and cool in place, और जो लाइट होगी उससे हम उसको दूर रखेंगे और ठंडे स्थान पे रख देंगे, ठीक है बच्चों। इतना समझ में आया। तो आज हमने कौन कौन सी कैटेगरी के बारे में बात करी है, एंटी लेप्रोटिक के बारे में बात करी है और आपका एंटी रूमेटिक के बारे में बात करी है, जो हमने इसमें पढ़ा है चोल मोगरा ऑयल के बारे में, ठीक है बच्चों। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching Charak medical classes.